Welcome back to my channel Multitech P triple five mini power bank. Friends, आज हम इस मॉड्यूल के बारे में आपको जानकारी देंगे। ये जो है इसे हम Power Bank बनाएंगे सिंगल बैटरी से। इसका model number I S C one seven three four two है। इसको बोलते हैं U S B lithium battery charge and boost circuit board. इसमें डबल दिया होता है, ये यू एस बी पोर्ट दिया होता है और यहाँ जो है एक जैक दिया होता है जहाँ पे आप मोबाइल अटैच कर सकते हैं, यहाँ पे लगा सकते हैं। इससे हम Power Bank बनाएंगे। इसकी आउटपुट जो है फाइव वोल्ट है, फाइव वोल्ट वन एम्पियर, जिससे हमारा मोबाइल इजीली चार्ज हो जाएगा। और इसमें जो है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन दिया हुआ है, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन दिया हुआ है और ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन दिया हुआ है। इतने सारे प्रोटेक्शन हैं। इसकी charging cut voltage four point two volt है। जब मेरा cell four point two volt charge हो जाएगा तो ये कट कर जाएगा। और discharge cut two point nine volt है, प्लस माइनस वन परसेंट इसकी टॉलरेंस, प्लस माइनस वन इधर उधर हो सकता है। इसको बनाने के लिए हम बिजली वाला पाइप एक इंची पाइप लिए हैं, जिसकी लंबाई जो है साढ़े तीन सेंटीमीटर है, साढ़े तीन सेंटीमीटर। और ये इसका शेप जो है हॉट एयर गन से इस टाइप का बना लिए हैं। इसके अंदर जो है ये बैटरी डालेंगे, जिसकी वैल्यू है दो हज़ार एम एच। फ्रेंड्स, अब इसमें हम ग्लू लगा के एक कैप चिपका देंगे इस पर। इस सेल पर सोल्डर करने के लिए पहले इसमें इसको यहाँ से थोड़ा घिस लेंगे, नहीं तो यहाँ पे सोल्डर नहीं पकड़ेगा। दोनों साइड ऐसे इसको घिस लेंगे। इसमें पहले सोल्डर लगा लेंगे यहाँ पे, नहीं तो वायर पकड़ेगा नहीं। यहाँ पर सोल्डर कर देंगे और इस साइड नेगेटिव साइड ब्लैक वाला कनेक्ट कर देंगे इस तरीके से। अधिक देर तक इस पर सोल्डरिंग आयरन नहीं रखेंगे, नहीं तो गर्म होकर सेल खराब हो सकता है। ये देखिए दोनों तरफ लग गया।
अब हम इस सेल की वोल्टेज आपको चेक करा दे रहे हैं। देखिए कितनी वोल्टेज है इस सेल में, ये देखिए फोर पॉइंट जीरो सेवन, लगभग फुल चार्ज है। देखिए इस मॉड्यूल में हम अब ये बैटरी कनेक्ट करेंगे। इसमें देखिए ये बी पॉजिटिव है, बी पॉजिटिव लिखा हुआ है और इस साइड बी निगेटिव लिखा हुआ है। देखिए इस बैटरी में हमने positive side red wire connect कर दिया है और जो है निगेटिव साइड ब्लैक वायर। अब इस मॉड्यूल में हम यहाँ पे रेड वायर कनेक्ट कर देंगे बी पॉजिटिव की तरफ। और ये वायर बहुत सावधानी से कनेक्ट करना है, वरना ये मॉड्यूल जल सकता है। अगर कनेक्शन आपने उल्टे कर दिए तो ये जो है जल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसके कनेक्शन कर लिए हैं, रेड वाला पॉजिटिव पे और ब्लैक वाला नेगेटिव पे कनेक्ट कर दिया है। और ये बहुत सावधानी से कनेक्शन करने हैं, नहीं तो ये मॉड्यूल जल सकता है। एक मेरा मॉड्यूल ख़राब हो गया है, ये देखिए ऐसी जल गई है, ये देखिए, क्योंकि हम इसको उल्टा लगा दिए थे, गलती से उल्टा लग गया था, पॉजिटिव में नेगेटिव, नेगेटिव में पॉजिटिव कनेक्ट हो गया था, इसलिए जल गया। इसलिए बहुत सावधानी से आपको काम करना है। चलिए अब हम इसको टेस्ट करके दिखा देते हैं, फिर इसको इसमें पैक करेंगे। अब हम यहाँ पे ये जो है एडॉप्टर कनेक्ट करेंगे इस पोर्ट में, इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। फिर आपको हम इसको चार्ज करके दिखाते हैं कैसे ये वर्क करेगा। ये लाइट ब्लिंक करने लगी, बैटरी चार्ज होने लगी, और जब बैटरी फुल हो जाएगी तो ये जो है ब्लिंक करना बंद कर देगी, ये कंटिन्यू रेड जलती रहेगी। ऐसे वर्क करता है। अब हम बैटरी की वोल्टेज आपको चेक करके दिखा रहे हैं कि ये देखिए चार्ज हो रही है बैटरी, इसका मतलब ये बैटरी मेरी फुल चार्ज नहीं हुई है। देखिए कितना वोल्टेज है इसमें, ये देखिए इसमें फोर पॉइंट वन सेवन के करीब है और ये फोर पॉइंट टू ज़ीरो पे कट कर जाएगी, तो तब मेरी बैटरी फुल हो जाएगी फोर पॉइंट टू जीरो पे, तब ये कट कर जाएगा और लाइट ये कंटिन्यू
चलती रहेगी। ये बहुत सिंपल सर्किट है, आप बना सकते हैं।
अब हम इसका आउटपुट दिखाते हैं, मोबाइल चार्ज करके दिखाते हैं कैसे ये मोबाइल इससे चार्ज होगा। अब हम ये डेटा केबल ये एस यू बी के पोर्ट में लगा देते हैं। ये देखिए, अब हम ये ये वाला मोबाइल चार्ज करेंगे, देखिएगा ये देखिए, देखिए मोबाइल चार्ज होने लगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बैटरी जहाँ पे बनी हुई ब्लिंक कर रहा है, देखिए। और इसमें ये रेड लाइट जलती रहेगी जब तक बैटरी चार्ज होती रहेगी। ये देखिए चार्जिंग शो कर रहा है मोबाइल। ये Mini Power Bank है। ये हम आपको Mini Power Bank बना के दिखाएं और देखते हैं कुछ हीट तो नहीं हो रहा, कोई ऐसी हीट तो नहीं हो रही, बिल्कुल ही नहीं हीट हो रही है, जरा सी भी नहीं हीट हो रही है। अब हम एंड्रॉयड मोबाइल चार्ज करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमें बड़ा मोबाइल चार्ज करके आपको दिखाते हैं चार्ज होगा कि नहीं। ये देखिए ये भी चार्ज हो रहा है, देखा चौरानवे परसेंट बैटरी थी। आप देखते हैं आईसी हीट तो नहीं हो रही है, आईसी हीट हो रही है, इसलिए मोबाइल नहीं चार्ज कर सकते। ये मोबाइल चार्ज करने पर ये मॉड्यूल ख़राब हो सकता है, इसलिए बड़ा मोबाइल इसे नहीं चार्ज किया जा सकता। इसे सिर्फ इसे सिर्फ ये छोटा वाला मोबाइल आप चार्ज कर सकते हैं, ये कीपैड वाला, इसीलिए इसका नाम है Mini Power Bank. जिन लोगों के पास ये वाला जो है मोबाइल है वो इजीली आप चार्ज कर सकते हैं। बड़ा मोबाइल इस मॉड्यूल से नहीं चार्ज किया जा सकता है क्योंकि उसमें बड़ी बैटरी लगी होती है। और इस मॉड्यूल से तीन हज़ार एम एच तक बैटरी आप चार्ज कर सकते हैं इस मॉड्यूल से। फिर से हम आपको छोटा मोबाइल चार्ज करके दिखाते हैं। ये देखिए, देखिए चार्ज होने लगा। इसलिए इसे छोटा ही मोबाइल चार्ज कर सकते हैं, बड़ा मोबाइल नहीं चार्ज कर सकते हैं, नहीं तो ये मॉड्यूल खराब हो जाएगा, इसकी ऐसी हीट होती है। अब हम इसको, ये जो इसका कैबिनेट बनाए थे, इसमें इसको पैक कर देंगे, ऐसे ऐसे पैक कर देंगे। देखिए इसमें पैक करने के बाद हम इसमें ग्लू भर देंगे क्योंकि ये बैटरी हिले डुले ना और मेरा मॉड्यूल अच्छे से चिपक जाए। यहाँ पे ग्लू लगा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने ग्लू भर दिया है क्योंकि ये अच्छे से चिपक जाए, इधर उधर ना भागे। अब हम इसमें इंस्टेंट ग्लू लगा करके पैक कर देंगे, चिपका देंगे कि अच्छे से चिपक जाए ऐसे ही।
ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने कवर भी चिपका दिया है। अब हम आपको मोबाइल चार्ज करके दिखाते हैं। ये इसमें लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब आपको हम टेस्ट करके दिखाते हैं। देखिए, ये देखिए, देखिए मोबाइल चार्ज होने लगा। ये देखिए चार्ज हो रहा है और इसमें रेड लाइट जल रही है।
अब हम Power Bank भी आपको चार्ज करके दिखा देते हैं।
इसको निकाल लेंगे। अब इसमें हम
चार्जर कनेक्ट करके हम चार्ज करते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये बैटरी मेरी चार्ज होने लगी। ये बहुत अच्छा छोटा सा नन्हा मुन्ना Mini Power Bank हम बनाए हैं। अब इसको हम कलर करेंगे तो थोड़ा देखने में सुंदर लगने लगेगा। चलिए अब कलर करते हैं इसको। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको कलर कर लिया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, लग ही नहीं रहा है कि जो है ये Power Bank है। ये देखिए, अब इसको हम कनेक्ट करके दिखाते हैं। ये देखिए कनेक्ट किया, देखिए बैटरी चार्ज होने लगी। ये देखिए कितना अच्छा वर्क कर रहा है। ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। फ्रेंड्स, अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान। Bye bye.